Hello Doston दोस्तों whatsapp पे कुछ दिनों पहले एक Update आया था media visibility को लेकर, जिसमें दोस्तों media visibility को बाय डिफ़ॉल्ट नो कर दिया गया था। यानी कि जो भी फाइल्स आपको शेयर करेगा कोई, वो आपके डायरेक्ट गैलरी में नहीं जाएगा। तो दोस्तों इस video में आपको बताऊंगा कि आप उसे बाय डिफ़ॉल्ट यस कैसे कर सकते हैं। दोस्तों इस चीज़ के दो, एक फ़ायदा भी है और एक नुकसान भी है, जो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसमें फ़ायदा ये है दोस्तों कि आप यदि चाहते हैं कि कोई गिने चुने लोग ही आपको जो भेजे वो आपके गैलरी में जाए, यानी कि दो चार लोग या फिर दस लोग जिससे जो केवल इम्पोर्टेंट चीज़ें भेजते हैं आपको, वो केवल आपके गैलरी में जाए, तो आप उन दस का यस कर सकते हैं और बाकी सबका नो रहेगा। ये हो गया दोस्तों इसका फ़ायदा। अब इसका नुकसान ये है कि हो सकता है कोई नया कॉन्टैक्ट आपको रैंडमली कुछ सेंड कर दे, तो दोस्तों वो भी तो गैलरी में नहीं जाएगा और हो सकता है वो इंपॉर्टेंट चीज़ हो। तो दोस्तों इस video में मैं आपको ये सारे चीज़ें बताऊंगा कि आप कैसे एक एक करके कस्टमाइज कर सकते हैं हर एक कॉन्टैक्ट में और पूरे में एक साथ भी कैसे आप इसे चेंज कर सकते हैं इस सेटिंग को। यानी कि यदि आपका जो जितना भी फाइल्स है, मीडिया फाइल्स, वो आपके गैलरी में डायरेक्टली नहीं जा रहा है, तो आप क्या सेटिंग कर सकते हैं जिससे whatsapp में जितने भी वीडियो फाइल्स आते हैं वो सारे आपके डायरेक्ट गैलरी में जाए। और दोस्तों अभी तक हो सकता है आपका एक महीना से प्रॉब्लम चल रहा होगा कि आपका जो फाइल्स है वो आपके गैलरी में नहीं गया होगा, तो आप कैसे उन सभी को एक्सेस कर सकते हैं और उसे अपने गैलरी में भेज सकते हैं बहुत ही आसानी से, वो भी मैं इस video में बताने वाला हूँ, तो video में अंत तक बने रहिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम पृथ्वीराज वर्मा और आप देख रहे हैं पृथ्वीराज Tutorials. तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको whatsapp एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यदि आप चाहते हैं किसी इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट का आप media visibility को यस करें, यानी कि किसी गिने चुने लोगों का आप करना चाहते हैं यस, जिससे गिने चुने लोगों का ही फाइल्स आपके गैलरी में सीधा जाए जो वो भेजते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आप जिस भी कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं उस कॉन्टैक्ट पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर आपको मोर ऑप्शंस पे क्लिक करना है, यानी थ्री डॉट पे, उसके बाद व्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है, या फिर आप नेम पर क्लिक करें तो कॉन्टैक्ट यहाँ पर व्यू हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आपको दिख जाएगा media visibility, आपको सिंपली इसी पे क्लिक कर देना था, media visibility पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट नो किया हुआ है, यानी कि ये पूरे whatsapp के लिए नो है और केवल इसी कॉन्टैक्ट के लिए यस है। तो आप जो भी करना चाहते हैं तो यस करना है तो यस करें और ओके कर दें, यानी कि दोस्तों केवल इस कॉन्टैक्ट का जो फाइल्स है वो आपके गैलरी में डायरेक्ट जाएगा, तो यस करके ओके कर दीजिए। अब यदि दोस्तों आप चाहते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट आप यस ही कर लें, यानी जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उन सभी के जो मीडिया फाइल्स है वो सीधे आपके गैलरी में जाएं, तो उसके लिए दोस्तों आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको मोर ऑप्शंस यानी कि थ्री डॉट पे क्लिक कर देना ऊपर। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अब की बार क्लिक करना चैट्स पे, तो यहाँ पर आपको चैट्स दिख जाएगा अकाउंट के नीचे, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों चैट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से media visibility दिख जाएगा। आपको इस media visibility के नीचे देख लेना क्या लिखा हुआ, show newly downloaded media in your phones gallery. मतलब सिंपली यही है कि जो न्यूली डाउनलोडेड होगा, नया नया डाउनलोड होगा, वो डायरेक्ट गैलरी में जाएगा, वहाँ दिखाई देगा, तो उसे आपको यहाँ पर इनेबल कर लेना है। अब जैसे इनेबल कर लेते हैं वैसे ही बाय डिफ़ॉल्ट यस हो जाएगा और जितने भी कॉन्टैक्ट है उन सब का यस हो जाएगा एक साथ में, आपको एक एक करके करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि यदि आपका बहुत दिन से ये गड़बड़ था, यानी कि नो किया हुआ था बाय डिफ़ॉल्ट और बहुत दिन से आपका फाइल्स जो आया है वो गैलरी में नहीं गया है, तो आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि उसे कैसे ढूंढ सकते हैं और कैसे गैलरी में भेज सकते हैं अपना। तो दोस्तों उसके लिए आपको आ जाना अपने फाइल मैनेजर पे। तो यहाँ पर आप अपने फाइल मैनेजर पे आ जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इंटरनल स्टोरेज में आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपके इंटरनल स्टोरेज में एक फ़ाइल होगा व्हाट्सएप के नाम से, और जितने भी न्यूली सैमसंग डिवाइसेज है यानी नए सैमसंग फ़ोन, उन सब में दोस्तों ये एंड्रॉयड में होता है। तो यदि आपके डायरेक्ट नहीं है व्हाट्सएप का कोई फ़ाइल आपके इंटरनल स्टोरेज में, तो आप एंड्रॉयड में आ जाएं, एंड्रॉयड फाइल में, तो आप ढूंढ लें कि कहाँ आपका एंड्रॉयड फाइल। तो दोस्तों एंड्रॉयड फाइल में आ जाइए। एंड्रॉयड फाइल में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया पे क्लिक करना है। यहाँ पर चार या पांच ऑप्शंस होते हैं बेसिकली। फर्स्ट होता है O B J, second media, data या ओ बी बी। तो आपको मीडिया पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कॉम डॉट व्हाट्सएप दिख जाएगा, तो आपको सिंपली इसी पे क्लिक कर देना, कॉम डॉट व्हाट्सएप। यहाँ पर आपको फिर से एक फाइल दिखेगा व्हाट्सएप, फिर से यहाँ पर आपको मीडिया दिखेगा। दोस्तों जो बेसिकली फ़ोन्स जो होते हैं जिसमें व्हाट्सएप इंटरनल स्टोरेज में ही एक अलग फाइल बना के रहता है, दोस्तों ये यहीं से शुरू होता है, व्हाट्सएप से ही। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपको मीडिया पे आ जाना है। मीडिया पे आने के बाद आप जो भी इसमें जो फाइल्स हैं, जैसे कि प्रोफाइल फ़ोटो या फिर फ़ोटोज़ या वीडियोज, डॉक्यूमेंट्स वगैरह, तो यहाँ पर आपको इस पे, इस फाइल पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेट ऑप्शन एक दिख जाएगा, प्राइवेट फाइल फोल्डर। तो दोस्तों उतना दिन से जो आपका सेव हो रहा था वो इसी प्राइवेट फोल्डर में सेव हो रहा था, तो आपको सिंपली इस प्राइवेट फोल्डर पे क्लिक करना है और जितने भी इसके डेटा हैं उन सबको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट ऑल भी आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ मूव या कॉपी करना और बैक आके आपको डायरेक्ट व्हाट्सएप वाले फाइल में इसे पेस्ट कर देना है। तो ऐसा करने से आपका जो फाइल है वो डायरेक्टली गैलरी में शो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप व्हाट्सएप के सेटिंग्स को चेंज करके और जो पुराने मीडिया फोल्डर्स हैं उन सबको रिकवर कर सकते हैं, यानी प्राइवेट फोल्डर से निकाल के अपना गैलरी में सिंपली ला सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप पूरे व्हाट्सएप का भी media visibility को ऑन कर सकते हैं, यानी कि पूरे व्हाट्सएप में जो भी आपको कुछ सेंड करेगा वो डायरेक्ट आपके गैलरी में जाएगा और आप कुछ गिने चुने कॉन्टैक्ट्स का भी एक एक करके आप कस्टमाइज कर सकते हैं media visibility को। और दोस्तों आप कैसे पुराने फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं वो भी मैंने आपको इस वीडियो में बता ही दिया। तो दोस्तों उम्मीद है आपको Video pasand आए और इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को जरूर Subscribe करें, जिससे आने वाले अपडेट्स के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। और किसी भी तरह का क्वेश्चन या सजेशन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। फिलहाल के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।